नमस्कार, आप सभी का अगस्त 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे बिहार राज्य के सूचना आयोग के मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा किस प्रकार आवेदक शिकायतकर्ता से ही रिटायर्ड PIO का पता पूछकर उससे ही अन्य बिंदुओं पर शिकायत प्रमाणित होने के बावजूद भी उसके निवास स्थान, उसके घर का पता लगाने को कहा गया है, जो न्याय संगत नहीं है। इसके बारे में आप लोग भी अवश्य ध्यान रखेंगे। यदि आप भी किसी PIO के खिलाफ आयोग में शिकायत किए हैं तो आपको उनके वर्तमान पता का जानकारी होना चाहिए, अन्यथा शिकायत बाद निरस्त कर दिया जाता है, खारिज कर दिया जाता है। इस प्रकार आयोग के द्वारा भी मनमानी की जा रही है, जिससे हम आवेदक को भी बहुत अधिक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो आप लोग देखेंगे कि एक मैंने शिकायतवाद दायर किया था जिसका क्रमांक है सी ट्रिपल टू ऑब्लिक दो हज़ार बाईस। मैंने यहाँ एक थाना के एसएचओ के खिलाफ शिकायत किया था अठारह एक के तहत, उसमें उन्होंने झूठा सूचना दिया था। चलिए, जो इस चैनल पर नए हैं, जो अब तक सब्सक्राइब करने नहीं पाए हैं, वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन है सब्सक्राइब करने के लिए, वह अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक करें, जिस तरह से आपको इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि आयोग में हो रहे गड़बड़ी की जानकारी हर व्यक्ति को हो तथा यह हमारी सरकारों के पास भी पहुंचे तथा यह राज्यपाल के संज्ञान में भी आ सके। चलिए आप लोग देखें, ध्यानपूर्वक पूरा वीडियो देखेंगे। मैं विस्तार पूर्वक इसे आप लोगों को दिखा रहा हूं, पूरा वीडियो बस देखेंगे। मैंने दस आठ को सुनवाई की थी। इस बात की सुनवाई हाइब्रिड कोर्ट सिस्टम के माध्यम से की गई। शिकायतकर्ता उपस्थित प्रतिवादी श्री विजय पासवान, लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अवर निरीक्षक सह थानाध्यक्ष ओपी रतवारा आलमनगर उपस्थित हैं। शिकायतकर्ता प्रपत्र को सूचना की मांग नौ बारह उन्नीस को की थी एवं द्वितीय अपील दिनांक कितना को किया था। मैंने द्वितीय अपील दायर नहीं किया था, यहाँ शिकायत बाद दायर किया था।
अभिलेख में पुलिस निरीक्षक कार्यालय मधेपुरा का ज्ञापांक कितना दिनांक कितना उपलब्ध है, जिसके द्वारा ओपी प्रभारी रतवारा को सूचना प्रदान करने हेतु प्रपत्र को हस्तांतरित करते हुए इसकी जानकारी शिकायतकर्ता को दी गई। तत्पश्चात ओपी अध्यक्ष रतवारा द्वारा डीआर संख्या इतना दिनांक इतना द्वारा शिकायतकर्ता को सूचना प्रेषित की गई थी, जिन्हें पच्चीस दो बीस की तिथि में निबंधित डाक से शिकायतकर्ता को प्रेषित किए जाने की रसीद की छाया प्रति संलग्न की गई है। शिकायतकर्ता का यह कथन है कि जो सूचनाएं उन्हें ओपी अध्यक्ष रतवारा द्वारा ग्यारह दो दो हज़ार बीस को दी गई थी, वह उसके द्वारा समर्पित बाईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस के पत्र के संबंध में न होकर किसी अन्य मामले के संबंध में है और इस प्रकार उसका कहना है कि उन्हें वांछित सूचना नहीं दी गई। मांगने पर शिकायतकर्ता बाईस ग्यारह उन्नीस के पत्र की प्रतिलिपि देते हैं, जो उसके द्वारा ही प्रेषित किया गया है, न कि उसकी मां दयारानी देवी के द्वारा। इसलिए ओपी अध्यक्ष रतवारा द्वारा डीआर संख्या छिहत्तर बीस दिनांक ग्यारह दो बीस को जो सूचनाएं शिकायतकर्ता को दी गई है, वह उन्हीं के बाईस ग्यारह उन्नीस के आवेदन के संबंध में प्रतीत नहीं होता है। आप लोग स्पष्ट देखें कि इससे साबित हो गया है कि जो उसने मुझे सूचना दी थी वह मेरे आवेदन से संबंधित नहीं थी। इतना होने के बावजूद भी उस पर कार्रवाई न कर उसका अब वर्तमान पता मुझसे पूछा जा रहा है। प्रतिवादी का यह कथन है कि उन्हें बाईस ग्यारह उन्नीस का वह आवेदन अपने कार्यालय में उपलब्ध नहीं हुआ, तब उन्होंने प्रतिवेदन मांग कर इस संबंध में प्राथमिकता दर्ज कराई है। इससे इतना स्पष्ट होता है कि तत्कालीन ओपी अध्यक्ष रतवारा श्री राम निवास चौधरी के डीआर संख्या छिहत्तर बीस दिनांक इतना द्वारा जो सूचनाएं शिकायतकर्ता को दी गई थी, वह बाईस ग्यारह उन्नीस के शिकायतकर्ता के आवेदन पत्र के आलोक में न होकर किसी अन्य आवेदन के आलोक में थी। ऐसी स्थिति में शिकायतकर्ता से श्री रामनिवास चौधरी के वर्तमान पता के संबंध में पूछा गया, क्योंकि उपस्थित प्रतिवादी का यह कथन था कि श्री रामनिवास चौधरी जो तत्कालीन ओपी अध्यक्ष रतवारा थे, सेवानिवृत्त हो चुके हैं। ऐसी स्थिति में श्री रामनिवास चौधरी से कारण परीक्षा किए जाने हेतु उसका पता जानना आवश्यक है और इसके लिए शिकायतकर्ता समय की मांग करते हैं। इसलिए अगली तिथि को शिकायतकर्ता उक्त अधिकारी के वर्तमान पता की जानकारी दें ताकि उससे कारण परीक्षा की जा सके, अन्यथा यह शिकायत बात प्रमाणित नहीं हो पाएगा। बात की अगली तिथि इतना, दिनांक इतना है। अब यहाँ जानने योग्य, समझने योग्य बात है कि यह पता जो रिटायर कर गए हैं, इसका पता विभाग के पास रहता है, ना कि शिकायतकर्ता के पास। मेरा सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त से आग्रह था कि यह पता मैं भी लगा रहा हूँ, लेकिन यह विभाग को भी एक नोटिस जारी कर उनके वर्तमान पता या उनके निवास स्थान की जानकारी मांगनी चाहिए थी, जिसमें उन्होंने इस संबंध में विभाग को न पूछकर केवल मुझसे ही उनका पता लगाने का कहा गया है, जो कि न्याय संगत प्रतीत नहीं होता है। इस संबंध में आप क्या मुझे राय देंगे या कौन दोषी है? क्या बिहार राज्य सूचना आयोग में दोषी को बचाने का प्रयास किया जा रहा है? इस पर कमेंट कर अवश्य मुझे बताएंगे। मैंने उनका वर्तमान पता पूछने के लिए एसपी मधेपुरा को आरटीआई लगाई, लेकिन उन्होंने उनका पता देने से इनकार कर दिया, धारा आठ जे का गलत प्रयोग करके। जय हिंद।